तो दोस्तों यह तो हुआ था हमारा history of computer जो भी हमने पढ़ा फिलाल अब डालते हैं नजर कुछ mcqs पे ठीक है यह mcqs की आपको pdf मिल जाएगी इसके साथ यह आपको history of computer जो भी हमने भी पढ़ा है उसकी pdf भी नीचे आप डाउनलोड कर सकते हैं लिंक प्रोवाइट कर दिया जाएगा आपको तो history of computer सबसे पहला सवाल है यहां पर logarithm was invented by तो जैसे कि हमने पढ़ा था जॉन नैपियर ठीक है जी यहां पर जॉन नैपियर के दुआरा logarithm बनाए गया था सेकेंड सवाल है mechanical calculator was invented by आपको याद है mechanical calculator किसके द्वारा बनाएगा था ब्लैस पास्कल दो जने थे ना मैंने बोला था कि computer किसकी द्वारा बनाए गया था चाल्स बावेज जिने जिने क्या कहा चाता है father of modern computer भी कहा चाता है तो फॉस्ट कम्पीटर वस्टेवाज चाल्स बाविज वस्ट कॉल्ड डैस स्लाइड रूल डैस ठीक है डैस फॉस्ट ऑप्शन है यहां स्लाइड डूल सेकेंड है डिफिरेंस इंजिन और यहां सही है डिफिरेंस इंजिन जिनको याद रखना आपको चाल्स बाविज ने चुपनाया था सबसे प्याला सब्सक्राइद डिफिरेंस इंजिन प्रोवाईट इस आउटपुट त्रू डिफिरेंस इंजिन था वो जो आउटपूट जो प्रोइड करता था बश्किद्वारत असमें कार्ट पंचिंग मशीन बैल यह सब था ठीक है इन सब के दोआरा होता था तो अलग याप माल कॉल्ड कोन सा कम्प्यूटर था चोकी की लगाता है जो कॉंटिटी चेंज होती है उनके लिए बनाया गया था एन एक लॉगरिद्म एनलोग कम्प्यूटर या में फ्रेम कम्प्यूटर तो यहां बिल्कों सही जवाब हो जाता है आपका एनलोग जो की अल्गोरिथम को जर्मन मिलिटरी कम्यूटिशन दूरिंग वर्ल्ड वर सेकेंड ठीक है जो हम बात करें थे ठीक है किस लिए बनाया गया था क्लॉसेज जो कंप्यूटर था डिक्रिप्शन के लिए बनाया गया था जो की इंक्रिप्ट चीजों को डिक्रिप्ट करता है theoretical definition of general proposed computer was provided by its Allen Turing the first general proposed computer which fulfilled Turing definition of a general proposed computing machine was considered he and a computer the first general computer was called any egg इसके बाद first general repeat इसके बाद है first generation computer named any was designed and fabricated by यह किसके द्वारा इसको design or fabricate किया गया था जे पी एकट और जे डव्य मौच्ची के द्वारा क्योंकि इन्हीं के द्वारा इन्वेंट भी किया गया था first generation computer named any was designed and fabricated at university यहां पर पूछी गई है तो university यह थी आपकी University of Pennsylvania USA अगला सवाल first generation computer named any was created in the year and a कौन से year में पनाया गया था तो सही जवाब है 1945 first generation computer named any a used dash technology for processing processing के लिए कौन सी technology use की गई थी है vacuum tube integrated circuit किसमे की गई थी यह third में की गई थी आपकी ठीक है transistor second में की गई थी और यह फॉर्थ में और ULS से फिफ्ट में first generation computer named any a used more than dash kilowatt of electricity power नियक के बारे में ही सवाल है तो 200 kilowatt से जादा ठीक है जी first generation computer named any a used dash for input input के लिए क्या इस्तेमाल किया जाता था पंस्ट कार्ड पेपर टेप मैंगनेंटिक टेप इन सभी का इस्तेमाल किया जाता था first generation computer named any a used dash for output output के लिए किसका output के लिए भी इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल होता था dash language was used to program first generation computer named any a कौन सी language के द्वारा बनाएगा था machine language c++ आई थी अपकी थर्ड में और जावा दसी c++ फॉर्थ में आई थी जावा अगरा आपकी फिफ्ट में थी ठीक है तो यहां पे अगले सवाल की तरफ चलते हैं अगला सवाल है second generation computer was created in the year second generation computer का बनाए गया था 1959 में second generation computer used technology used dash technology for processing data to second generation की जो data processing की जो technologies माल की थी वो थी transistor ठीक है IC जो थी आपकी वो थर्ड के थी वैक्यूम फिर्स्ट की और यह फिफ्ट की VLSI second generation computer used dash for main memory main memory के लिए किस इसका स्थमाल किये गाथ है magnetic core का ठीक है जी इसके साथ ही second generation computer used dash for input input के लिए किसका स्थमाल के गया था second generation computers में magnetic disc magnetic tape या फिर बहुत या फिर दोनों ही नहीं इन दोनों का ही इस्तिमाल किया गया था second generation computers में किसके लिए input के लिए तो second generation computer used for dash for output output के लिए भी दोनों का ही इस्तिमाल हुआ input के लिए भी दोनों का ही इस्तिमाल क्या गया dash language was used to program second generation लेंग्विज यह दोनों लेंग्विज बन चुकी थी ठीक है सेकिंड जनेरेशन कम्प्यूटर तक यह दोनों ही इस्तिमाल की गई और यह फॉर्स्ट प्रोग्रामिंग लेंग्विज भी है यह यह याद रखना आपको थर्ड जनेरेशन कम्प्यूटर वस क्रेटेड इन दा यह थर्ड जनेरेशन कम्प्यूटर की यह पे यह पूछ लेया तो 1965 ठीक है जी 45 में पहला दूसरा बनाए गया 59 में और तीसरा 65 में और चौथा 71 में ठीक है आगे चलते हैं में क्तेक्शनेरेशन कंप्यूटर यूजव ड्यस्टै क्नपीटें यूजट्य को से क्रेंय के लिए इयंटेडीर सरगिट3 चेल्थी का टीक रंसिस्टर आपकी सैकेंड में हुई थी वेकिम ट्रेस्ट में पूई थी फिर्चनिण रखने सब छीज़े सॉड यह जो था आपका उसमें इन्पूट के लिए क्या इस्तिमाल किया गया था Magnetic Desk, Magnetic tape, Keyboard या फिस सभी देखो Keyboard 3rd Generation में आ गया थे यह आपको याद रखना है इन 3 नहीं चीज़ों का इस्तिमाल किया गया था इन्पूट के लिए थर्ड एन्वेरेशन computer used dash for Output आउट्पूट के लिए 3rd generation computer जो थे उसमें किस चीज़ का इस्तेमाल किया गया था आउट्पूट मॉनिटर मैंनेटिक टेप मैंनेटिक डेस्क इन सभी चीज़ों का इस्तेमाल किया गया था डैश लेंग्वेज वाज उस्हिज चू प्रोग्राम थर्द जनरेशन कंप्यूटर्ज तर्द जनरेशन कंप्यूटर के लिए को इस लेंग्वेज यूज बन्चूका था था जर्द पो बन्सक्का था बेसिक पास्कल बन्सक अधा पी यल्वन अलगॉल 60 यह सब कुछ बन था तो यहां पर जवाब हो जाएगा आपका all of them ठीक है जी फॉर्थ जेनरेशन कंप्यूटर वस्क्रीएटिर इन दाइयर फॉर्ट जेनरेशन कंप्यूटर कब बनाए गया थे 1971 में 59 में आपका बनाए गया था बताए चल्दी सेकेंड ठीक है जी 59 में बनाए गया था सेकें थर्ड बनाए गया थे 65 में और फिफ्ट एटी बे ठीक है और फर्स्ट कब बनाए था फर्स्ट बनाए गया था आपका 45 में 1945 में 4th generation computer used dash technology for processing data 4th generation computer कों सी technology स्थमाल करते थे data को process करने के लिए तो यहां सही चवाब अपका हो जाता है 4th generation computer के लिए very large scale integration VLSI थीक है जैसे के हर बार हम बात कर रहे हैं आईसी यूज हुआ था 3rd में vacuum tube यूज हुआ था आपका first में और ULSI आपका 5th में ठीक है 4th generation computer used a dash for input तो magnetic disk भी थी, magnetic tape भी थी और keyboard भी था तो इन सभी का इस्तेमाल किया गया था language was, dash language was created during the advent of 4th generation computers तो कुन सी language है जो बनाई गई थी 4th generation computers के दोरान पताई जड़ा C और C++ जैसे आप जानते ही हैं तो यह दोनों ही हमारा सेवाब हो जाएंगे 4th generation computers, dash were used for secondary storage of data ठीक है, secondary storage of data ठीक है, ठीक है, 4th generation किसका इस्तेमाल किया था floppy disk आच चुके थी, आपकी hard disk आच चुके थी tape drive already था ही, तो all of them हमारा यहाँ जवाब हो जाएगा ठीक है, dash generation computers first earned the name of personal computer, PC जो नाम मिला था, वो कौन से generation के computers को मिला था, ज़रा बताएगे, 4th generation के computers को, ठीक है जी, productivity tool like word star, lotus, database for fox pro etc, flourished during the era of dash generation computer, कौन से generation, 4th generation, computers के दौरान इन सब चीजों को बना दिया गया था, ठीक है, यह वही अप्लिकेशन से जो सब हमारी मदद करते हैं, और activities करने में, computer के में, अगला सवाल है यहां, internet was created during the era of dash generation computers, अच्छा, internet कौन सी generation computers तक बना दिया गया था, तो यह 4th generation में आपको याद रखना है, बहुत इंपोर्टेंट सवाल है, जैसा कि हम गया रहे थे कि बहुत इंपोर्टेंट सवाल है यह आपके लिए, अगला सवाल है, 5th generation computer was created in the era, 5th generation computer कब बना गया, है, 1990 में, 65 में कौन सा बनाया गया, जिल्दी बताईए, 71 में कौन सा बनाया गया और 59 में कौन सा बनाया गया, अबर खुद से revise करने की कोशिश कीजिए, याद आए, तो बहुत अच्छी बात है, 5th generation जो computer था, वो उसमें जो इस्तमार की गये थी टेक्नलोजी प्रोसेसिंग के लिए, वो कौन सी थी, जल्दी बताईए, ज़रा, कई बार बताया है आपको, बिल्कुर सही, ULSI, Ultra Large Scale Integration, और अगला सवाल है, फिफ्ट जनरेशन कंप्यूटर, यूज़ डैश फॉर, इनपूट के लिए, क्यों सी चीज़ माल की जाती थी, माउंस, कीवोड, स्कैनर, लाइट पैन, यह सारी चीज़े महजूब थी, तो यह सभी इस्तिमाल होती थी, डैश लेंगूइस के लिए, दूरिंग, दा एडवेंट, ऑफ फिफ से कंप्यूटर फिफ जेशिन कंप्यूटर कूंसी लेंगिश फिनाएग थी जावा सी प्लस बॉत एंप एपलकु सरी जवाब इंट यह ते जुटोटों ही जवाब है कॉए है अगरा सवाब हैें फिफिफ्ट जनरेशिन कंप्यूटर डैश वर यूज़ फोर सेकंडरी स् कोन सी चीज का इस्तेमाल किया गया था तो यहां पर आपके cdvd थी hard disk भी थी floppy disk भी थी तो इन सभी का इस्तेमाल ठीक है several new forms of personal computer wiz. laptop, notebook, ultrabook, tablet, PC smartphone, chromebook, raspberry, pi were created during the era of fifth generation computer ठीक है जो सकी हमने पढ़ा तो दोस्तों यह हमने 47 सवाल अभी आपके complete करें है तो दोस्तों यह थी हमारी आज के वीडियो जिसमें हमने पहले चेप्टर का पहला point history of computers के बारे में पढ़ा आगला चेप्टर होने वाला है types of computer यह वीडियो आपको कैसे लेगी नीचे मुझे comment box में comment करके बताईए अगर कोई चीज आपको समझ नहीं आई तो वो भी आप नीचे comment box में जरूर लिखेएगा